रेस्टोरेंट से अच्छी white sauce pasta घर पे बनाए, वो भी बहुत ही सिंपल तरीके से और परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ। सुपर चीज़ी और बहुत ही अमेजिंग। ऐसा pasta कि बच्चे भी खुद को रोक ना पाएँ। White sauce pasta या macaroni बनाने के लिए एक पतीले में हम दो लीटर पानी गर्म करेंगे। तो यहाँ पे गैस ऑन करके पानी रखा मैंने, पानी में उबाल आ जाने दे। जैसे ही पानी उबलने लगेगा, हम इसमें दो कप के करीब pasta या macaroni डाल देंगे, जो भी आपको पसंद है। आप इसे उबालते वक्त थोड़ा सा नमक और तेल भी डाल सकते हैं। तो चार से पाँच मिनट आप इसे उबलने दें। जैसे ही macaroni जो है वो अच्छे से उबल जाएगा, ये देखिए सॉफ्ट हो चुके हैं, तो हम क्या करेंगे, इसे छान लेंगे। इसे हम छान के स्ट्रेनर पे रख देंगे और तब तक हम वाइट सॉस बना लेते हैं। तो वाइट सॉस बनाने के लिए एक पैन में हम एक चम्मच Butter गरम करेंगे। Butter को अच्छे से मेल्ट हो जाने दें। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच Maida. तो यहाँ पे टेबल स्पून से दो चम्मच Maida डालें और मैदे को ना Butter में अच्छे से भून लेना है। मतलब इसे तब तक भुने जब तक ये एक अच्छी से खुशबू नहीं आने लगे या फिर इसका कलर ऐसा नहीं हो जाए। ये देखिए, तो अब हम इसमें डाल देंगे दूध। तो एक कप उबाल के ठंडा किया हुआ दूध लिया है मैंने। दूध को ऐसे डालें और एक हाथ से इसे मिक्स करते रहें ताकि इसमें लम्स नहीं पड़े। अगर आप इसे छोड़ देंगे ना तो मैदे में गांठ पड़ जाएगी। तो यहाँ पे दूध डालने के बाद इसे लगातार ऐसे चलाते रहें। जैसे जैसे दूध में उबाल आना शुरू होगा, Maida जो है वो खुद ही डिज़ोल्व होने लगेगा इसमें। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़े से सीजनिंग। तो आधी छोटी चम्मच आप इसमें इटालियन सीजनिंग डाल दें अगर आपके पास है तो, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। आधी छोटी चम्मच हम इसमें मिक्स्ड हर्ब डाल देंगे। अगर आपके पास मिक्स्ड हर्ब है तो मिक्स्ड हर्ब और Chilli flakes ही डालें, बाकी चीज़ें नहीं भी डालेंगे तो भी चलेगा। एक चौथाई छोटा चम्मच हम इसमें काली मिर्च का पाउडर या क्रश किया हुआ काली मिर्च डाल देंगे। काली मिर्च pasta में बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए आप इसे स्किप नहीं करें। और लास्ट में ये Chilli flakes. आप इसमें थोड़ा सा चीज़ भी डाल सकते हैं। चीज़ डालने से सॉस जो है वो बहुत अच्छा बनता है और pasta का टेस्ट जो है वो भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा मोज़रेला चीज़ लिया है, आप इसकी जगह चीज़ स्लाइस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चीज़ इसमें ऑप्शनल है। चीज़ डालते ही ये जो सॉस है वो थोड़ा और पतला हो जाएगा, क्योंकि चीज़ मेल्ट होते ही ना इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो थोड़ी थिन कर देगी। तो इसे ऐसे लगातार चलाते रहें। तो ये हमारा चीज़ी सॉस जो है वो बन के तैयार हो गया है। macaroni हमने पहले से उबाल के रखा है। तो अब हम चलते हैं फाइनल प्रोसेस में। तो अब हम एक दूसरे पैन में Butter गरम करेंगे। दो चम्मच Butter डाल दें, Butter को मेल्ट हो जाने दें। फिर हम इसमें लहसुन, प्याज, शिमला मिर्च और गाजर डाल देंगे। तो यहाँ पे Butter में पहले बारीक कटा हुआ लहसुन डालें और इसे पका लें। जैसे ही लहसुन जो है वो पक जाएगा, हम इसमें डाल देंगे सब्जियाँ। तो सब्जियाँ ना आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं जो आपको पसंद है। आप इसमें ब्रोकली डाल सकते हैं, आप इसमें बीन्स डाल सकते हैं। ये सारी सब्जियाँ जो है ना थोड़ी कलरफुल लगती है और pasta में ज़्यादा अच्छी लगती है। तो यहाँ पे मैंने गाजर, शिमला मिर्च और प्याज को स्क्वायर शेप में काटा है। आप अपने हिसाब से इसे काट सकते हैं। सब्जियों को थोड़ा सा मिक्स करें और इसे नमक डाल के पका लें। तो स्वाद के अनुसार या फिर एक छोटी चम्मच आप इसमें नमक डाल दें और इसे ऐसे एक मिनट के लिए पकने दें। जैसे ही सब्जियाँ थोड़ी सॉफ्ट हो जाएगी, बस इसका कच्चापन जो है ना वही निकल जाना चाहिए, बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है। तो यहाँ पे सब्जियाँ जो है हमारी पक गई है, तो हम इसमें डाल देंगे Chilli flakes, थोड़ा सा मिक्स्ड हर्ब और इसे एक बार ऐसे वापस मिला देंगे।
आप इस pasta में मशरूम डाल सकते हैं, जुकनी डाल सकते हैं और ब्रोकली भी डाल सकते हैं। बहुत अच्छा लगता है उसके साथ ये pasta. तो यहाँ पे सब्जियों को हमने हल्का सा फ्राई कर लिया है। हम इसमें डाल देंगे ये वाइट सॉस। अगर आपका वाइट सॉस गाढ़ा हो गया है तो आप इसमें थोड़ा सा गर्म दूध डाल के इसकी थिकनेस कम कर सकते हैं। साथ में ही ये उबला हुआ pasta या macaroni डाल देंगे, चीज़ डाल देंगे। वैसे ना pasta में जितना चीज़ डालेंगे उतना ही अच्छा लगता है, लेकिन आपकी चॉइस है, आप चाहिए तो स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा क्रश किया हुआ यहाँ पे Black पेपर डाल दें। अब हम इन सबको अच्छे से मिला देंगे। बस बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, आठ से दस सेकेंड के लिए आप pasta को ऐसे सॉस में मिक्स करें। आप चाहिए तो यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम या फिर हाई कर सकते हैं। और जैसे ही सॉस जो है वो pasta या macaroni में अच्छे से मिक्स हो जाएगा, हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो यहाँ पे जो हमने चीज़ डाला है ना, उसकी वजह से ये देखिए pasta जो है बहुत ही टेम्पटिंग लगता है। आप इस pasta को तुरंत खाएं, ऐसा नहीं है कि आप इसे रख के खाएं, ठंडा होने के बाद ये स्टिकी हो जाएगा। तो जैसे ही ये गरम गरम चीज़ जो है ना वो मेल्ट होता रहेगा, तभी आप इसे खाएंगे तो खाने में बहुत मज़ा आएगा। तो अब हम गैस को बंद कर देते हैं और ले चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। अगर आप रेस्टोरेंट में white sauce pasta ऑर्डर करेंगे ना तो एक तो ये महंगा भी होता है, प्लस सारे रेस्टोरेंट का ये अच्छा भी नहीं होता है। सिर्फ इटालियन रेस्टोरेंट में ये white sauce pasta जो है वो टेस्टी मिलता है, लेकिन इटालियन रेस्टोरेंट जैसा ही pasta आप घर पे बना सकते हैं इस तरीके से। इस pasta को बनाने में ना ज़्यादा खर्चा है और ना ही ज़्यादा मेहनत। तो रेस्टोरेंट से अच्छी white sauce pasta या macaroni आप घर पे बनाएं इस सिंपल तरीके से। सर्व करने के पहले थोड़ा सा Chilli flakes इसके ऊपर डाल दें, इससे ये देखने में कलरफुल लगेगा और टेस्ट भी अच्छा आएगा। तो ये हमारा सुपर टेस्टी और बहुत ही amazing restaurant style white sauce pasta जो है वो बन के तैयार हो गया है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। मेरे बेटे की ये बहुत ही फेवरेट डिश है और कब से वो वेट कर रहा था। <laughs> तो आप इसे एक बार ज़रूर बनाएं।